इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं paid लीड generation, जिसमें आपके थोड़े बहुत पैसे खर्च होंगे और पैसे खर्च करने से हमारे लीड जनरेट होगी। तो लीड जनरेशन करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा डिजिटल और कैसे हो सकते हो, किस तरीके से आगे आने वाले टाइम में कुछ एप्लीकेशन आपके काम में आएंगे, तो मैं आपको वो एप्लीकेशन पे ले लेके चलता हूँ। आपको क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और उस पर सर्वे हार्ट नाम से एक एप्लीकेशन है, उसको इंस्टॉल करना है। प्ले स्टोर पे आपने डाला सर्वे हार्ट, तो सर्वे हार्ट नाम से एक एप्लीकेशन है जो आपके ओपन हो जाएगा, उसको इंस्टॉल कर लेना। देखो हाँ, इसी टाइप से सर्वे हार्ट आएगा, तो इसको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद आपका क्या काम रहेगा वो काम मैं बता देता हूँ। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा था तो ज़्यादा चीज़ें करनी नहीं है। खैर इस तरीके से आपका ये ऐप ओपन हो जाएगा। आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी चीज़ें बना सकते हैं। अब करना है क्या, प्लस वाले आइकन पे करना है, क्लिक करना है, फिर फॉर्म्स पे क्लिक कर देना आपको। अभी आप स्टेप बाय स्टेप समझो, आगे समझ में आ जाएगा कि ये चीज़ें हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आपको क्रिएट ब्लैंक फॉर्म, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब टाइटल में आपको डालना है, टाइटल में आप डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप डाल सकते हैं, डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप। ओके, डिस्क्रिप्शन में कुछ चीज़ें आप शेयर कर सकते हैं, जैसे कि आप इस तरीके से if you want to start online earning using smartphone then fill up the form. तो इस तरीके से आपको डिस्क्रिप्शन आप बड़ा भी डाल सकते हैं, मैंने नॉर्मली यूज़ के लिए बताया। वापस से आपको प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और आपको डालना है शॉर्ट आंसर वाले पे। तो शॉर्ट आंसर अपन उनका नाम ही पूछेंगे, शॉर्ट आंसर वाला हो गया, फुल नेम। और दूसरे वापस प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, वापस आपको नंबर वाले पे क्लिक करना है, जिससे हमारे पास इनके नंबर आ जाएंगे, कॉन्टैक्ट डिटेल, और आप कॉलम बना के व्हाट्सअप भी लिख सकते हैं, जिससे उनके व्हाट्सअप नंबर ही दे वो। और इसको रिक्वायर्ड कर देना है और नाम वाले को भी रिक्वायर्ड कर देना है कि ये फिलअप करना ही करना पड़ेगा उनको। वापस प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और आपको पूछना है, आप और चीज़ें भी पूछ सकते हैं, जैसे कि आप इंस्टाग्राम यूज़र नेम पूछ सकते हैं आप उनसे, और इसको भी आप चाहें तो रिक्वायर्ड कर सकते हैं या ऐसे भी रख सकते हैं। इस तरीके से और क्या-क्या डिटेल आप चाहते हैं। अब हम चाहते हैं वो कहाँ से हैं, हम डाल दिए city, what is your city and state name, हाँ ऑटोमेटिकली आ गया, इसको भी रिक्वायर्ड कर दो। तो हमारे पास कितनी डिटेल चाहिए, क्या क्या क्वेश्चन है जो हमें चाहिए वो हम पूछ सकते हैं। अब हम और जानना चाहें what is your age, तो ये एज वाला सेक्शन आ गया। इसके साथ और कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो आप उनसे पूछना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। इसके बाद आपको करना है क्या है, प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करोगे तो ऐसा व्यू दिखेगा अगले पर्सन को। Digital entrepreneurship, if you want to start online earning using smartphone then fill up the form. Start करेंगे तो आपने मिलके, हमने मिलके अभी जो फॉर्म बनाया वो इस तरीके से दिखेगा। अब इसमें थीम भी कस्टमाइज कर सकते हैं। आपने थीम पे क्लिक किया तो हम ऐसी थीम भी दे सकते हैं, तो इस तरीके से दिखेगा। वापस थीम पे क्लिक करके किसी भी प्रकार की हम थीम दे सकते हैं, ये थीम भी दे सकते हैं, तो हमारा फॉर्म इस तरीके से दिखेगा। उसके बाद आपको करना है क्या है, सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग में क्या कर लेना है, थीम वाला एक्शन देख सकते हैं, आपका लोगो दिख सकता है, welcome page दिखेगा, आपका स्टार्ट का नाम दिखेगा। अलाउ मल्टीपल रेस्पॉन्स, इस पर क्लिक कभी मत करना, अलाउ मत करना। सो शमरी, शमरी ना दिखे उनको। So question number, question number दिखेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो इस पर क्लिक रहने देना। अब सबमिट पे क्लिक करना, हमने सबमिट पे क्लिक कर दिया, उसके बाद हमारे पास अपने फॉर्म का लिंक आ चुका है, तो यहाँ से कॉपी करना है लिंक को। अब ये लिंक हमारे आगे इंस्टाग्राम पे हम एड रन करेंगे, वहाँ पे काम में आने वाला है। तो हमने कॉपी कर लिया और हमारा फॉर्म रेडी हो चुका है। अभी व्यू रेस्पॉन्स जीरो रेस्पॉन्स है। अब चलते हैं इंस्टाग्राम पे। मैंने अपना इंस्टाग्राम ओपन कर लिया है। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आपकी कोई ना कोई ऐसी पोस्ट जिसको आप प्रमोट करवाना चाहते हैं या एडवर्टाइज करवाना चाहते हैं तो वो सेलेक्ट करनी है। जैसे कि मैंने कोई वीडियो बना रखा है, ये फोटो है मेरी, अब इसको मैं प्रमोट करवाना चाहता हूँ या कोई वीडियो को करवाना चाहता हूँ, तो आपका बिजनेस अकाउंट होना ज़रूरी है। जैसे आपका अकाउंट है ये, ये बिजनेस अकाउंट होना चाहिए। बिजनेस अकाउंट कैसे होगा सर, बिजनेस अकाउंट कैसे बनाते हैं? मेरे यहाँ आप चेक करिए, एंटरप्रेन्योर आ रहा है, मैंने एंटरप्रेन्योर की ओर क्लिक कर रखा है। तो आपको सेटिंग पे क्लिक करना है और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अकाउंट्स पे क्लिक करना है। अकाउंट्स पे आप नीचे आओगे तो देखोगे स्विच अकाउंट टाइप, तो मेरे देखो ये दो ऑप्शन आ रहे हैं, बिजनेस अकाउंट और पर्सनल अकाउंट में किसी में भी जा सकता हूँ। मेरा पहले से बिजनेस अकाउंट है, तो यहाँ आपको जो ऑप्शन मिलेगा इससे आपको बिजनेस अकाउंट कर लेना है, तभी आप अपनी पोस्ट को या वीडियो को प्रमोट करवा पाओगे। ओके, सो ये चीज़ें बेसिक चीज़ें समझ आ गई कि हमने बिजनेस अकाउंट करना। बिजनेस अकाउंट करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे यहाँ एडिट का तो रहता ही है, ए टूल्स या इनसाइड देख पाएंगे हम, इनसाइड देखने का ऑप्शन रहता है। और भी काफ़ी चीज़ें जैसे कॉन्टैक्ट के ऑप्शन पे हम अपने नंबर, व्हाट्सअप नंबर, टेक्स्ट के नंबर ऐड कर सकते हैं। तो अब मुझे एक पोस्ट है जो प्रमोट करवानी है, फॉर एग्जांपल यही पोस्ट है, तो इस पोस्ट को मुझे अगर प्रमोट करवानी है, किसी भी पोस्ट को, इस पोस्ट को करवानी है तो मैं कैसे कराऊंगा? यहाँ आपको बूस्ट पोस्ट या कुछ दूसरा ऑप्शन भी दिख सकता है, उस पर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा, मोर प्रोफाइल विजिटर चाहिए, आपको प्रोफाइल विजिटर चाहिए तो पहले ऑप्शन पे क्लिक करना है, मोर वेबसाइट विजिटर चाहिए तो दूसरे पे करना है, और मोर मैसेजेज चाहिए तो तीसरे पे करना है। इसमें मैसेजिंग ऐप चूज़ करेंगे, उसके बाद ये भी ऑप्शन अवेलेबल है। लेकिन हमने तो अभी फॉर्म बनाया तो हमें तो मोर वेबसाइट विजिटर चाहिए, तो हमने क्या किया, इस पे एडिट पे करना है। मेरे क्या अभी व्हाट्सअप लिंक डाल रखा है, ये व्हाट्सअप का लिंक है। अब हमने वो कॉपी किया था ना लिंक सर्वे हट वाला, इसको हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद कि लोगों को कैसा दिखना चाहिए, shop now, watch now, contact us या बुक नाउ. हमने बुक नाउ पे क्लिक कर दिया। या आप वीडियो में अगर ऐसा बोलोगे फॉर्म को साइन अप करें या अपनी सीट को बुक करें, हमने साइन अप का करते हैं, चलो साइन अप हमने क्लिक कर लिया। इसके बाद में मोर वेबसाइट विजिटर, हमारे पास वेबसाइट विजिटर आ जाएंगे, जितने ही लोग हैं उनको वेबसाइट विजिट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है वो आ रहा है कि जो आपकी ऑडियंस है वो ऑटोमेटिक कर लीजिए या फिर आप खुद क्रिएट कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो हम नीचे नीचे जाएंगे, क्रिएट your own, हम खुद क्रिएट करेंगे, हम खुद कस्टमाइज़ करेंगे अपनी ऑडियंस को। तो अब हमारे सामने क्रिएट ऑडियंस का ऑप्शन खुल चुका है। अब ऑडियंस को नाम दे दो। आपका अगर पहला एड है तो आप लिख दीजिए एड फर्स्ट, इसमें कोई दिक्कत नहीं, किसी को दिखेगा नहीं। अब लोकेशन सेलेक्ट करिए, या तो लोकल लोकेशन करिए, जैसे अभी मैं मेरे गांव हूं तो मेरे आसपास कितनी ऑडियंस है वो मुझे दिखाते रहेंगे, कितनी दूरी की मुझे ऑडियंस चाहिए, या फिर हमें लोकल नहीं चाहिए, मुझे अभी जो ऑडियंस चाहिए वो चाहिए जयपुर की, तो मैंने जयपुर क्लिक किया, ठीक है। और आपको कोई दूसरा डिस्ट्रिक्ट के पे ऐड चलाना है तो भी आप लिख सकते हैं 2 3 4। चलो आपको एग्जांपल के लिए मैं और दूसरा भी बता देता हूँ। जयपुर के साथ साथ हमने मुंबई भी सेलेक्ट कर लिया है। हमें जो ऑडियंस चाहिए वो जयपुर और मुंबई की चाहिए। अब ओके पे क्लिक कर देना, सेलेक्ट पे क्लिक कर लेना, ये सेलेक्ट हो गई। अब जयपुर और मुंबई में 15 से 18 मिलियन ऑडियंस है। अब ये इंटरेस्ट चाहिए हमें, किस इंटरेस्ट की ऑडियंस चाहिए? हमें चाहिए वर्क फ्रॉम होम वाली, जिनको वर्क फ्रॉम होम करना है, तो हमने वर्क फ्रॉम होम लिखा। अब इससे रिलेटेड जितनी ऑडियंस आएगी उसके पास ही हमारा एड दिखने वाला है। हमें सारे लोगों को एड नहीं दिखाना है, हमें दिखाना है जितने लोग वर्क फ्रॉम होम में इंटरेस्टेड हैं, बस उन्हीं को हम एड दिखाने वाले हैं। अब वर्क फ्रॉम होम में भी बहुत सारे ऑप्शन हमारे सामने दिख रहे हैं। Work from home direct sale भी आ रहा है, वर्क फ्रॉम होम अपॉर्चुनिटी भी आ रहा है, वर्क फ्रॉम होम सिंपल भी आ रहा है। अब जैसे कि वर्क फ्रॉम होम अपॉर्चुनिटी पे हमने क्लिक किया तो हमारे पास कितने लोग बच गए हैं ये भी चीज़ दिखेगी। हम दूसरा भी कर सकते हैं वर्क फ्रॉम होम के साथ साथ जो थे वर्क फ्रॉम होम इसके अंदर है ये डायरेक्ट वाला। सो अब हमारे करीब करीब तीन लाख इक्यासी हज़ार से चार लाख उनपचास हज़ार लोग हैं जो वर्क फ्रॉम होम के अंदर इंटरेस्टेड है। अब एज डिफाइन करनी है, अगर हमें चाहिए कि हमारे अड़तालीस से पैंसठ साल के हो तो हमारे पास छब्बीस हज़ार से इकतीस हज़ार है, लेकिन हमें चाहिए यूथ, हमें चाहिए पंद्रह साल से पच्चीस साल की एज वाले, ये हो गए पच्चीस। अब हमारे पास है एक लाख छप्पन हज़ार से एक लाख तिरासी हज़ार लोग और हमने क्लिक कर दिया। अगर हम चाहें तो फीमेल फीमेल को दिखा सकते हैं या मेल मेल को दिखा सकते हैं। जैसे कि फीमेल को दिखेगा तो फीमेल कितनी है इस एज ग्रुप में, तो इस एज ग्रुप में जो फीमेल है वो हमारे को दिखने वाली है। पे किया तो मेल की ऑडियंस दिखने वाली है। तो ऐसे फीमेल दोनों की दिख रही है या फीमेल की दिख रही है, और हमने मेल पे क्लिक किया तो दोनों पे दिख रही है। और ओनली मेल चाहिए तो सत्तासी हज़ार के आसपास, सत्तासी हज़ार से एक लाख दो हज़ार है, और फीमेल हमारे पास कितनी है, सड़सठ हज़ार। सो इस तरीके से हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं कि हमारा आईडी किन को दिखना चाहिए। अब इसको भी हमने ओके कर दिया, हमने सारी चीज़ें कर ली। एड फर्स्ट जयपुर और मुंबई के अंदर हमारा दिखना चाहिए, वर्क फ्रॉम होम अपॉर्चुनिटी में जो इंटरेस्टेड है उनको दिखना चाहिए, एज पंद्रह से पच्चीस है। ओके, हमने यहाँ से सारा काम कंप्लीट कर लिया। अब बढ़ते हैं आगे अपने अगले स्टेप की ओर। अब हमारा कस्टमाइज हो चुका है, एड टारगेट ऑडियंस हमने सेलेक्ट कर ली है। अब हमको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है जहाँ बजट और ड्यूरेशन सेट सेट करना है। हमारे पास कितने पैसे हैं वो मैटर करता है। जैसे कि ये मिनिमम कितने रुपए से कर सकते हैं आप, अस्सी रुपये से कर सकते हैं। अगर अस्सी रुपये का करोगे तो ग्यारह सौ से तीन हज़ार लोगों के पास आपका एड दिखने वाला है। अगर आपके पास थोड़े ज़्यादा पैसे हैं तो आपने क्या किया, आपने पाँच सौ रुपये के आसपास पाँच सौ बीस रुपये आपने सेलेक्ट किए और आपका एड दिखेगा पाँच दिन। तो करीब करीब छब्बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों को और उनसत्तर हज़ार से कम लोगों को ये दिखने वाला है। इतने लोगों तक आपकी रीच पहुंचने वाली है। तो हमने सेलेक्ट कर लिया, थोड़ा कम का करते हैं, चलो चार सौ चालीस का करते हैं और एक दिन का करते हैं। तो नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब सारी चीज़ें रेडी हो चुकी है। यहाँ से हम प्रीव्यू भी कर सकते हैं, अपना गोल भी दिख रहा है, भाई हमारा गोल क्या है, हमारे फॉर्म फिलअप करवाने हैं, ऑडियंस भी टारगेट हो चुकी है, बजट रेडी हो चुका है, बजट चार सौ चालीस रुपये हैं और seventy nine point two zero आपके पैसे और लगेंगे। इसके साथ टोटल रुपए होंगे पाँच सौ उन्नीस, पाँच सौ बीस मानते हैं। इसके बाद में बूस्ट पोस्ट, इस पर क्लिक कर देना और अब आपका एड हो चुका है। नाइस वर्क कि 24 घंटे के अंदर यहाँ ये हमारे पास नोटिफिकेशन आ चुका है। Your promotion has been send for review, review के अंदर चला जा चुका है। Most promotions are reviewed within 24 hours, तो कुछ केसेज में ज़्यादा भी लग सकते हैं इन्होंने बताया, और 24 घंटे तक हो जाएगा। मैंने ज़्यादातर देखा है करीब करीब तीन से चार घंटे में हो जाता है। आपको कुछ भी और चीज़ें नहीं करनी है। फिर इनसाइड के अंदर देख सकते हो आप प्रमोशन की कि कितनी रीच गई है, कितना प्रमोशन गया है, कितने पैसे आपके खर्च हुए हैं। इस तरीके से आप बहुत सारे फीचर देख सकते हैं। इस तरीके से आप एड रन कर सकते हैं और आपके बहुत अच्छे रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाएंगे। ये सबसे सरल तरीका है। और इसके साथ आपको पेड लीड जनरेशन के और भी मैं तरीके बताऊं तो उसके अंदर आप अगर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके बड़े-बड़े फेसबुक ग्रुप हैं तो उनको 100, 200, 500 रुपये दे के अपनी पोस्ट या अपना वीडियो डलवा सकते हैं जिसमें मिलियंस ऑफ फॉलोअर होते हैं, ग्रुप मेंबर्स होते हैं। ये भी तरीका बहुत अच्छा है, लेकिन सबसे आसान है वो है इंस्टाग्राम एड का, जिससे आपका इंस्टाग्राम का अकाउंट भी ग्रो होगा और जिससे आपके लाइक्स और कंटेंट के साथ लोग भी जुड़ेंगे, लाइक भी आएंगे और कहीं ना कहीं आपके पास लीड भी जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। सो ये कुछ तरीके थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए। अपने जो फॉर्म बनाया था वो फॉर्म वापस आपको यहाँ चेक करना है। जैसे जैसे एड रन होगा तो आपको इसके नोटिफिकेशन आते जाएंगे कि आपके कितने लोगों ने फॉर्म फिलअप किया है। तो डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप का यहाँ देखना है व्यू रेस्पॉन्स, तो ये जो वाला ऑप्शन है यहाँ पे आपको रिस्पॉन्स दिखेगा 1 2 3 4 5, जितने लोगों ने फॉर्म फिलअप किए होंगे। तो यहाँ से चीज़ें पता चलेगी, फिर लोगों को कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर सकते हैं और अपनी अपॉर्चुनिटी शेयर कर सकते हैं। लीड जनरेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.